आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रदेश का स्थापना दिवस धूमधाम के साथ मनाने की तैयारी। चार दिवसीय आयोजन के दौरान विकास प्रदर्शनी के आयोजन के साथ सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण तथा संसदीय कार्य राज्य मंत्री डॉ एल मुरुगन आज एक दशक स्वच्छता के स्वच्छ भोपाल के लिए विशेष पहल पर मीडिया कार्यशाला में हिस्सा लेंगे। दो विधानसभा उपचुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की प्रक्रिया पूरी। दोनों सीटों पर कुल चालीस उम्मीदवारों ने पर्चे जमा किए। और बावनवीं नेहरू जूनियर हॉकी टूर्नामेंट में मध्यप्रदेश राज्य खेल अकादमी ने नवल टाटा जमशेदपुर को तीन एक से हराकर खिताब अपने नाम किया। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश का स्थापना दिवस धूमधाम के साथ मनाने की तैयारी की जा रही है। इस बार स्थापना दिवस पर दिवाली पर्व का संयोग बना है। मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव ने कल स्थापना दिवस पर चार दिन के कार्यक्रम के संबंध में चर्चा की। भोपाल के लाल परेड मैदान पर तीस अक्टूबर को विशेष कार्यक्रम में भारतीय सेना की ओर से बैंड प्रदर्शन और अन्य कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। विकास प्रदर्शनी भी आयोजित की जाएगी। एक नवंबर को अमृत मध्यप्रदेश के अंतर्गत समवेत नृत्य नाटिका प्रस्तुत होगी। लोकमाता अहिल्या देवी को समर्पित महेश्वर घाट की थीम पर कार्यक्रम का आकल्पन किया जा रहा है। एक नवंबर को जन अभियान परिषद द्वारा प्रभात फेरियों का आयोजन किया जाएगा। ऐतिहासिक स्मारकों और महापुरुषों की प्रतिमाओं की साफ सफाई और बाजारों में सौंदर्यीकरण किया जाएगा। महत्वपूर्ण स्थलों पर उनहत्तर दीप जलाए जाएँगे। भोपाल के साथ ही जिलों में भी स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार विभिन्न गतिविधियाँ संपन्न होंगी। केंद्रीय सूचना तथा प्रसारण और संसदीय कार्य राज्य मंत्री डॉ एल मुरुगन कल भोपाल में तमिल संस्कृति महोत्सव में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। उन्होंने मध्यप्रदेश के तमिल विद्वानों को भी सम्मानित किया था। कार्यक्रम में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष वीडी शर्मा सहित भाजपा के अनेक वरिष्ठ नेता भी शामिल हुए। डॉ मुरुगन ने इस अवसर पर कहा कि दशकों पूर्व भोपाल आकर बसे तमिलनाडु के लोग अब भी अपनी संस्कृति से जुड़े हुए हैं।
पूरा तमिल संगम इधर शामिल होके एक बहुत बड़ा हम कार्यक्रम करा। हमारा प्रधानमंत्री जी ने कहाँ कहाँ जाते भी हमारा तमिल लेके, तमिल लैंग्वेज लेके, तमिल तिरुकुरल लेके, हमारा पूरा दुनिया के तिरुकुरल के लेके जाएँ जा रहे हैं। हमारा हम तमिल संगम इस, इस कार्यक्रम के द्वारा हमारा प्रधानमंत्री जी के भी हम धन्यवाद देना चाहूँगा। ऐसे लास्ट दो साल कंटिन्यूअली हमारा प्रधानमंत्री दिल्ली में हम हम पोंगल सेलिब्रेट करते, उस पर हमारा प्रधानमंत्री जी आके उधर पोंगल फेस्टिवल में हमारा प्रधानमंत्री जी भाग लिया। भाग भाग लिया।
वे आज एक दशक स्वच्छता के स्वच्छ भोपाल के लिए विशेष पहल विषय पर आयोजित मीडिया कार्यशाला वार्तालाप में मुख्य अतिथि के रूप में हिस्सा लेंगे। पत्र सूचना कार्यालय पीआईबी और नगर पालिका निगम भोपाल द्वारा पत्रकारों के लिए इस मीडिया कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है। कार्यक्रम में सांसद आलोक शर्मा और महापौर मालती राय भी शामिल होंगी। प्रदेश के दो विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में उपचुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की प्रक्रिया कल पूरी हो गई। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी सुखवीर सिंह ने बताया कि अंतिम दिन श्योपुर जिले के विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र विजयपुर में आठ अभ्यर्थियों द्वारा दस नाम निर्देशन पत्र और सीहोर जिले के विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र बुधनी में चौदह अभ्यर्थियों द्वारा सोलह नाम निर्देशन पत्र दाखिल किए गए हैं। अंतिम दिन तक दोनों विधानसभा क्षेत्रों में कुल चालीस अभ्यर्थियों ने कुल पचास नाम निर्देशन पत्र जमा किए हैं। बुधनी में कल भाजपा प्रत्याशी रमाकांत भार्गव ने नामांकन दाखिल किया। नामांकन रैली में मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव, केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के साथ अन्य जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। इस अवसर पर वरिष्ठ भाजपा नेता शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि भाजपा प्रचंड जीत की ओर बढ़ रही है। विजयपुर सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी मुकेश मल्होत्रा ने नामांकन दाखिल किया। उनके साथ पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी और कई अन्य कांग्रेस नेता मौजूद रहे। नाम निर्देशन पत्रों की संवीक्षा अट्ठाईस अक्टूबर को होगी। नाम वापसी की अंतिम तारीख तीस अक्टूबर है। दोनों सीटों पर मतदान तेरह नवंबर को और मतगणना तेईस नवंबर को होगी। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब पर Madhya Pradesh news All India Radio channel पर और फेसबुक साथ ही एक्स प्लेटफॉर्म पर AIR न्यूज़ भोपाल पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot I N पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। राज्यपाल और कुलाधिपति मंगुभाई पटेल ने प्रदेश के नौ गठित विश्वविद्यालयों के कुलगुरुओं की नियुक्ति कर दी है। क्रांतिसूर्य टंट्या भील विश्वविद्यालय खरगोन का कुलगुरु आरकेडीएफ विश्वविद्यालय भोपाल के फार्मेसी विभाग के निदेशक और सदस्य पीसीआई नई दिल्ली डॉ मोहनलाल कोरी को नियुक्त किया गया है। क्रांतिवीर तात्या टोपे विश्वविद्यालय गुना का कुलगुरु बुंदेलखंड पीजी कॉलेज झांसी के राजनीति विज्ञान विभाग और शोध केंद्र के प्रोफेसर और विभागाध्यक्ष डॉ किशन यादव को नियुक्त किया गया है। रानी अवंतीबाई लोधी विश्वविद्यालय सागर का कुलगुरु GS college of commerce and economics Jabalpur के प्रोफेसर विनोद कुमार मिश्रा को नियुक्त किया गया है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल 27 अक्टूबर को आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये मासिक रेडियो कार्यक्रम की एक सौ पंद्रहवीं कड़ी होगी। श्रोता toll free number one eight double zero double one seven eight double zero पर कार्यक्रम के लिए अपने सुझाव भेज सकते हैं। माई गव और नमो ऐप पर भी सुझाव भेजे जा सकते हैं। सुझाव भेजने का आज अंतिम दिन है। कार्यक्रम का प्रसारण आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर किया जाएगा।
जबलपुर में ग्यारह दिनों का दिव्यकला मेला दिव्यांगजनों को संचार के क्षेत्र में भी आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास कर रहा है। ये मेला मूकबधिर दिव्यांगों और आमजनों के बीच संवाद की कड़ी को मजबूत कर रहा है। इस अवसर पर दिव्यांगजनों के लिए रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। दिव्यकला मेला में दिव्यांगजनों द्वारा तैयार किए गए उत्पादों के प्रदर्शन के लिए लगाए गए स्टॉलों के साथ ही भारत सरकार के भारतीय सांकेतिक भाषा अनुसंधान और प्रशिक्षण केन्द्र द्वारा भी अपना स्टॉल लगाया गया है। केन्द्र की मास्टर ट्रेनर और इंस्ट्रक्टर ने बताया कि भारतीय सांकेतिक भाषा अनुसंधान और प्रशिक्षण केन्द्र तथा राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद द्वारा संयुक्त रूप से कक्षा पहली से लेकर छठवीं तक की पाठ्य पुस्तकों को भारतीय सांकेतिक भाषा की ई सामग्री के रूप में विकसित किया गया है। भारतीय सांकेतिक भाषा अनुसंधान और प्रशिक्षण केन्द्र द्वारा दिव्यांगजनों के लिए विशेष शब्दकोश का निर्माण भी किया गया है। शब्दकोश की खास बात यह है कि इसमें एक शब्द को साइन भाषा के साथ साथ देश के दस भाषाओं में वर्णित किया गया है। दिल्ली में पंद्रह से पच्चीस अक्टूबर तक आयोजित बावनवीं नेहरू जूनियर हॉकी टूर्नामेंट के फाइनल में मध्यप्रदेश राज्य खेल अकादमी की हॉकी टीम ने रोमांचक मुकाबले में नवल टाटा जमशेदपुर को तीन एक से हराकर खिताब अपने नाम कर लिया है। दोनों ही टीमों के बीच रोमांचक फाइनल खेला गया। मध्यप्रदेश राज्य पुरुष हॉकी अकादमी ने बेहतरीन खेल कौशल से जीत दर्ज की। वहीं भोपाल के गोरेगांव स्थित मध्यप्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी में पच्चीस अक्टूबर को स्किट इवेंट के साथ ग्यारहवीं west zone shooting championship shotgun का समापन हुआ। बीस से पच्चीस अक्टूबर तक आयोजित इस प्रतियोगिता के अंतिम दिन खेल अकादमी के नवनीत सिंह भदौरिया और उष्मी श्रीवास्तव ने जूनियर और सीनियर वर्ग में बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए दो दो स्वर्ण पदक सहित कुल चार पदक जीतकर प्रदेश का मान बढ़ाया। वहीं रणजी ट्रॉफी के एलीट ग्रुप सी के मैच में आज मध्यप्रदेश का मुकाबला हरियाणा से होगा। तीन दिवसीय मैच इंदौर में सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। इंदौर में लोक सेवा गारंटी अधिनियम के तहत प्रकरणों का समय सीमा में निराकरण नहीं करने वाले अधिकारियों के खिलाफ कलेक्टर आशीष सिंह ने कार्रवाई की। मंदसौर के सुवासरा विधायक हरदीप सिंह डंग ने सुवासरा क्षेत्र के बाईस स्कूलों में आठ सौ पचहत्तर विद्यार्थियों को साइकिल वितरित की। खंडवा में प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य उद्योग उन्नयन योजना पीएमएफएमई के अंतर्गत कल कृषि विज्ञान केन्द्र में एक दिवसीय जिला स्तरीय किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया। नर्मदापुरम में दिव्यांग बच्चों द्वारा दिवाली के अवसर पर निर्मित हस्तकला उत्पादों का प्रदर्शन नर्मदा नदी के विवेकानंद घाट पर उनतीस और तीस अक्टूबर को किया जाएगा। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।